मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव 2023 के लिए सीट बंटवारे को लेकर कांग्रेस के साथ मतभेद के बाद समाजवादी पार्टी के विपक्षी गठबंधन इंडिया से अलग होने की चर्चा थी, लेकिन सपा के अध्यक्ष और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने सोमवार को साफ किया कि समाजवादी पार्टी अभी भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। Akhilesh Yadav ने सोमवार को लखनऊ में सपा कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर दलित पिछड़ा अल्पसंख्यक साइकिल यात्रा शुरू की। इस दौरान Akhilesh Yadav ने मीडिया से कहा, बीजेपी के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन NDA को हराने के लिए इसे बनाया गया है। मैंने यह पहले भी कहा है कि PDA पार्टी की रणनीति है, लेकिन सपा इंडिया गठबंधन में बनी रहेगी। अखिलेश ने कहा, PDA यात्रा में सब शामिल है, कोई ऐसा नहीं है जो अलग हो रहा है। जहां हम पिछड़े दलित अल्पसंख्यक मुसलमान भाई की बात कर रहे हैं, वहीं PDA आधी आबादी और अगड़े समाज की भी बात कर रही है। ये यात्रा भारतीय जनता पार्टी की पोल खोल रही है। इससे पहले पिछले हफ्ते Akhilesh Yadav ने कहा था, PDA पहले बना और इंडिया गठबंधन बाद में। मैंने कई मौकों पर कहा है कि इंडिया गठबंधन है, लेकिन हमारी रणनीति PDA की है। लोकसभा चुनाव 2024 और इस साल हो रहे पाँच राज्यों की विधानसभा चुनाव में पीएम मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी को हराने के लिए 28 विपक्षी दलों ने इंडिया गठबंधन नाम से गठबंधन बनाया। अब तक इसकी तीन बैठकें हो चुकी हैं। विपक्षी गठबंधन की पहली बैठक बिहार की राजधानी पटना में तेईस जून को हुई थी। दूसरी बैठक 17-18 जुलाई को कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में हुई। विपक्षी गठबंधन इंडिया की तीसरी बैठक 31 अगस्त और 1 सितंबर को महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में हुई थी। इस महीने मध्य प्रदेश चुनाव में उम्मीदवार उतारने को लेकर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच तनाव बढ़ गया था। उन्होंने कहा, कांग्रेस के नेताओं ने हमें बुलाकर पूरे आंकड़े दिखाए और भरोसा दिया कि छह सीटों पर सपा के लिए विचार करेंगे, लेकिन सीटें घोषित की गई तो सपा शून्य रही। अखिलेश ने कहा था, अगर मुझे पहले पता होता कि विधानसभा स्तर पर इंडिया का कोई गठबंधन नहीं है तो हम उनसे कभी भी मिलने नहीं जाते। सपा के साथ जैसा व्यवहार होगा वैसा व्यवहार कांग्रेस को भी देखने को मिलेगा। इस बीच कांग्रेस ने Akhilesh Yadav की नाराजगी को कम नहीं किया। मध्य प्रदेश के कांग्रेस प्रमुख और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने तंज कसते हुए कहा, अरे भैया छोड़ो अखिलेश वखिलेश।